Hello everyone, welcome to Agriculture Adda247. Agriculture Adda247 पर मैं डॉक्टर मीनाक्षी राठी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो गाइज, हमारे इस सेशन में हम बात करेंगे previous year questions of Entomology, यानी कि Entomology सेक्शन से आपके किस तरीके के क्वेश्चंस आए थे जब आपका Punjab ADO का एग्ज़ाम हुआ था, that is March 2020। Almost 10 questions were from Entomology, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। वहीं प्लांट ब्रीडिंग से 20 से 21 क्वेश्चन देखे गए थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है अगर हम वेटेज की बात करें और किस तरीके से हमें इसकी तैयारी करनी चाहिए, किस तरीके के क्वेश्चंस आए थे, वो इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे। Let's get started with the session. अगर आपने अभी तक Adda247 की ऐप डाउनलोड नहीं की है गाइस, टाइप कीजिए Adda247, डाउनलोड कीजिए Adda247 की ये ऐप, क्योंकि इसमें मिलेंगे आपको बहुत सारे अच्छे फीचर्स जो आपकी एग्जाम प्रिपरेशन को बूस्ट करेंगे। आपको एग्रीकल्चर सेक्शन को चूज़ करना है, एग्रीकल्चर से related job alerts, subject wise daily quizzes and power capsule आपको मिलते हैं, जिनको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं और अपनी एग्जाम प्रिपरेशन को बूस्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ जब भी आप किसी बैच में एनरोल करना चाहते हैं तो उसमें as compare to website application में आपको कम फीस पे करनी होती है, because application में आपको कुछ कॉइन्स मिलते हैं जिनको यूज़ करके आप पा सकते हैं extra discount on your all batches. And yes, Republic Day is coming. Republic Day हमारा आ रहा है और इस सुनहरे अवसर पर Adda247 again back with 80% off and double validity. आपके सभी लाइव बैचेस पर 80% ऑफ है and double validity is on, यानी कि दो गुना टाइम के लिए आपको ये बैचेस जो हैं उपलब्ध रहेंगे। So if you want to enroll और you are thinking to enroll in the batches, this is the right time. Also do subscribe to Agriculture Adda247. Agriculture Adda247 को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले। Now moving on with the session, तो ये रहा हमारा पहला question. At what stage Bagrada hilaris attacks mustard crop? Mustard crop में बगराडा हिलारिस किस स्टेज पर अटैक करता है? जर्मिनेटिंग क्रॉप पर अटैक करता है, मैच्योर क्रॉप पर अटैक करता है, फ्लावरिंग क्रॉप पर अटैक करता है, या germinating crop in October and again it comes in March April. So the answer is here D. Answer हमारा क्या है? डी हमारा राइट आंसर है। जर्मिनेटिंग क्रॉप और साथ साथ ये दोबारा अटैक करता है मार्च अप्रैल में, दो बार इसका सीवियर अटैक मस्टर्ड क्रॉप पर होता है। ठीक है, चलिए मूविंग अहेड।
For preventing damage by shoot fly in sorghum, sorghum में शूट फ्लाई के डैमेज को रोकने के लिए आप इनमें से किस कंट्रोल मेजर का इस्तेमाल करेंगे? 10 एम एल स्लेवर का, स्लेयर का इस्तेमाल करेंगे, सल्फर डस्ट का इस्तेमाल करेंगे, बेविस्टीन का इस्तेमाल करेंगे, थायरम का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे? To control the sorghum shoot fly you will apply 10 M L Slayer. ठीक है, तो क्योंकि ये तीनों क्या हैं, ये तीनों के तीनों आपके जो हैं फंजीसाइड हैं, है ना, ये तीनों के तीनों आपके क्या हैं, फंजीसाइड हैं। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा, ए आपका आंसर होगा 10 एम एल। ठीक है, 10 एम एल स्लेयर। चलिए, sterility mosaic is viral disease of which crop and transmitted by. Sterility mosaic virus किस क्रॉप की डिजीज है और किस इंसेक्ट के द्वारा इसे ट्रांसमिट किया जाता है? तो sterility mosaic virus pigeon pea यानी कि अरहर की जो है डिजीज है, और ये किसके द्वारा स्प्रेड होती है? ये इरिफिड माइट की हेल्प से स्प्रेड होती है। जैसे ह्यूमन बींग्स में मलेरिया, डेंगू मच्छर की हेल्प से स्प्रेड होते हैं, इसमें ये स्टेरिलिटी मोज़ेक वायरस की जो नामक बीमारी है ये इरियोफाइड माइट्स की हेल्प से जो है स्प्रेड होती है। तो answer here will be B. White grub is may in maize can be controlled by. Maize में वाइट ग्रब को किसके द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है? फोरेट टेन परसेंट ग्रैन्यूल्स की हेल्प से किया जा सकता है at the rate of 15 K G per hectare mixing in the soil before sowing. Sowing करने से पहले, बुआई करने से पहले आप 15 के जी फोरेट ग्रैन्यूल्स का सॉइल में मिक्स करेंगे, या फिर कार्बोफ्यूरॉन का इस्तेमाल करेंगे, या फिर ईदर बे ए और बी, ए और बी में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर रोगोर का इस्तेमाल किया जाएगा। White grub in maize can be controlled by, white grub in maize can be controlled by. तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? बी, कार्बोफ्यूरॉन। ठीक है, carbofuran, B will be the right answer. चलिए नेक्स्ट, Synthetic pyrethroids should not be used for the control of rice insect pest because it increases the population of synthetic pyrethroid which is fourth generation insecticides. इनको हम राइस क्रॉप में यूज़ नहीं करते क्योंकि इनका यूज़ करने से किसी इंसेक्ट की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। वो इंसेक्ट कौन सा है? Rice plant hopper, rice hispa, grasshopper या फिर mites. Synthetic pyrethroids should not be used for the control of rice insect pest because it increases the population of rice plant hopper, rice hispa, grasshopper or mites. The right answer here will be grass hopper, uh, sorry, rice hopper. ठीक है, the right answer will be rice hopper. ठीक है, तो राइस प्लांट होपर की जो पॉपुलेशन है वो सिंथेटिक पायरेथेरॉइड्स की हेल्प से बढ़ जाएगी। Groundnut aphid, apart from groundnut it is a serious pest of. Groundnut aphid groundnut का तो सीरियस पेस्ट है ही, लेकिन इसके साथ ये और किस किस क्रॉप्स पर फीड कर सकता है, यानी किस किस और क्रॉप का पेस्ट है। Cowpea, beans, pulses and safflower, all of these. Groundnut aphid, Apis craccivora, groundnut के अलावा और किस किस क्रॉप का पेस्ट है? Cowpea, beans, pulses and safflower, all of the above. So the right here will be all of the above. Right answer क्या है? All of the above. ये सभी काउपी पर भी, बीन्स पर, पल्सेस पर, सेफ्लावर पर फीड करता है और साथ ही ग्राउंडनट पर भी आता है। Aepypyrops melanoleuca is a parasitoid of. Aepypyrops melanoleuca किसका पैरासिटॉइड है? Sugarcane leaf hopper, sugarcane white fly, sugarcane root borer, sugarcane top borer. Aepypyrops melanoleuca is a parasitoid of. Ji Vivek, very very good evening. तो ये आंसर क्या आएगा? It is a parasitoid of sugarcane leaf hopper. Sugarcane leaf hopper का बायो कंट्रोल यूज कर सकते हैं आप एपिपायरोड्स मेलानोल्यूका को। So the answer here will be A. What is phosphotoxin? Phostoxin, not phosphotoxin, I am sorry. What is phostoxin? Phostoxin क्या होता है? ये एक वीडीसाइड है टू कंट्रोल द वीड्स, ये एक इंसेक्टिसाइड है टू कंट्रोल द इंसेक्ट्स, ये एक निमेटिसाइड है टू कंट्रोल द निमेटोड्स, ये एक फंजीसाइड है to control the plant diseases.
What is phostoxin? Phostoxin is an insecticide जो कि स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट के लिए यूज किया जाता है। Option B will be the right answer. Used for the management of stored grain pest. Which one of the following strategies does not help in preventing the incidence of whitefly in cotton? नीचे लिखी हुई स्ट्रैटेजीज में से कौन सी ऐसी स्ट्रैटेजी है जो कॉटन पर वाइट फ्लाई यानी सफ़ेद मक्खी के इन्फेस्टेशन को नहीं रोक पाती है या कम नहीं कर पाती है? Timely sowing, growing white fly tolerant hybrids, late sowing और clearing the wild vegetation. So the answer here will be late sowing. Late sowing अगर आप कॉटन क्रॉप की करते हैं तो उस पर सफ़ेद मक्खी वाइट फ्लाई का अटैक ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, और प्लांट छोटे ही स्टेज पर उससे इन्फेक्टेड होगा तो वो बिल्कुल ग्रो नहीं कर पाता है, सीवियरली इन्फेस्टेटेड होता है, ठीक है। तो आप लेट सोइंग कभी भी ना करें अगर आपके एरिया में वाइट फ्लाई अटैक ज़्यादा रहता है। ऑल्सो ऑलवेज प्रेफर desi cotton over American cotton अगर आपका वाइट फ्लाई प्रोन एरिया है तो, ठीक है। सो यहाँ पर आंसर क्या आएगा? सी आंसर आएगा। Spray of Bacillus thuringiensis is suggested to manage the Bacillus thuringiensis का स्प्रे आप किस इंसेक्ट के खिलाफ यूज कर सकते हैं? Pod borer, tungro virus, aphid, phyllody. Spray of Bacillus thuringiensis. Bacillus thuringiensis एक बैक्टीरिया है जिसमें एक क्राई जीन होता है। हमने बीटी कॉटन का जीन इसी बैक्टीरिया से निकालकर बीटी कॉटन में डाला है और ट्रांसजेनिक बनाया है। So BT cotton is a modified crop, genetically modified crop. लेकिन हम डायरेक्टली बैसिलस थुरिंजिएंसिस की फॉर्मुलेशंस भी ऐड कर सकते हैं टू कंट्रोल द इंसेक्ट, है ना। और ये किस तरीके के इंसेक्ट को कंट्रोल करता है? लैपिडोप्टेरन्स को कंट्रोल करता है, यानी कि बोरर को कंट्रोल करेगा, है ना। कैटरपिलर, बोरर या लैपिडोप्टेरन इंसेक्ट्स, जहां भी आपको ऐसे वर्ड मिले, Bacillus thuringiensis are used against them. So right answer here will be A. The grassy shoot disease of sugarcane can be prevented by. Grassy shoot disease of sugarcane किसके द्वारा प्रिवेंट की जा सकती है? मॉइस्ट हॉट एयर ट्रीटमेंट के द्वारा, spraying of suitable fungicide, spraying of recommended bactericide और light traps. Grassy shoot disease.
In sugarcane. ये डिजीज जो है ये आपकी मॉइस्ट हॉट एयर ट्रीटमेंट के द्वारा जो है कंट्रोल की जा सकती है, यानी कि आप हॉट एयर का इस्तेमाल करें जिसमें मॉइस्चर भी हो, तो ऐसी एयर यानी कि स्टीम बेसिकली है ना, वो आपको हेल्प कर सकती है ग्रासी शूट डिजीज से छुटकारा पाने के लिए। ठीक है, so this is the question number 11। तो ये सारे क्वेश्चन जो हैं आपके Punjab ADO के exam which was held in March 2020 उसमें आपके इंक्लूडेड थे, आए हुए क्वेश्चन थे। ठीक है, तो ये आपके सारे क्वेश्चन थे जो कि मार्च 2020 में आपके Entomology से रिलेटेड क्वेश्चन थे। सेम सेशन मैं आपका जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग के लिए भी कर चुकी हूँ जिसमें टोटल 21 क्वेश्चन आए थे। आपका मार्च 2020 का पूरा क्वेश्चन पेपर भी मैंने आपका सॉल्व करवाया है। If you want to see the full question paper of previous year March 2020, just search on Agriculture Adda247 previous year question of Punjab ADO. You can see the question और ये पूरा का पूरा जो आपका पेपर है वो वहाँ पर मैंने दो पार्ट्स में सॉल्व करवाया है, क्योंकि टोटल 100 क्वेश्चन थे, 50-50 करके दो पार्ट में मैंने पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराया है। ठीक है, सो जी very very good evening Kartikeya Ravi Verma, welcome to the session, but we are in the end of the session. ठीक है, तो ये आपका Punjab ADO का नया बैच है जो कि सेवेंथ ऑफ फरवरी से शुरू होने जा रहा है। If you are someone who is preparing for Punjab ADO, this is the right time to enroll yourself. Exam बिल्कुल पास आने के बाद ना आपके पास कोई दवाई रखी है ना टीचर के पास कोई दवाई रखी है। ठीक है, तो टाइमली एनरोल करें ताकि टाइमली अच्छे से अपने कंसेप्ट क्लियर कर पाएँ, पढ़ पाएँ, समझ पाएँ और अच्छा अपने एग्जाम में परफॉर्म कर पाएँ। जैसे कि मैंने सेशन के शुरू में बताया था, on the Republic Day today you have 80% off on your batches. आज के दिन 80% ऑफ है आपके सभी बैचेस पर, साथ ही साथ डबल वैलिडिटी भी है, यानी कि जिसका 6 मंथ्स की वैलिडिटी थी उसको एक साल के लिए ये क्लासेस जो है मिलेंगी, जिसकी एक साल की क्लासेस हैं उसको 2 साल के लिए क्लासेस मिलेंगी, डबल वैलिडिटी है। साथ ही साथ यहाँ Punjab ADO की टेस्ट सीरीज भी आप देख सकते हैं। क्वेश्चन आता है फीस का, तो Punjab ADO का जो ये पूरा बैच है जिसमें 100 क्वेश्चन एग्रीकल्चर के एंड 20 क्वांट्स एंड रीजनिंग के आएंगे, सब कुछ कंप्लीट करके जो है आपका 2399 is the payable fees जो आज के दिन आपको पे करनी है। अभी नहीं एनरोल करेंगे, you have to pay 2700 something for this same batch. ठीक है, क्योंकि आज 80% ऑफ है, you can save your money. यहाँ पर टेस्ट सीरीज है, test series is 233 rupees, इसमें टोटल 50 से ज़्यादा टेस्ट आपको मिलेंगे जो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने एग्जाम के लिए।
ठीक है। सो फीस जो है 2399 है बच्चे आपके Punjab ADO के बैच की फ़ीस, जिसमें पांचों आपकी एग्रीकल्चर फैकल्टीज़ पढ़ा रही हैं, साथ ही साथ Punjab GK GS quants reasoning भी कवर करवाया जाएगा, right. So if you are someone who is hitting for multiple exam, आप एग्रीकल्चर से रिलेटेड मल्टीपल एग्जाम दे रहे हैं तो आप Agriculture Maha Pack में एनरोल कर सकते हैं। इस महापैक में आपको IBPS AFO, Punjab ADO, Bihar BSFC, food safety officer या फिर अपकमिंग एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई भी एग्जाम जो आ रहा है उन सभी की लाइव क्लासेस मिलती है। इसकी वैलिडिटी होती है एक साल, लेकिन क्योंकि अब रिपब्लिक डे पर डबल वैलिडिटी है, यानी पूरे दो साल के लिए आपको ये सभी बैचेस की लाइव क्लासेस भी मिलेंगी, इनकी टेस्ट सीरीज़ भी मिलेंगी, इनसे रिलेटेड ई बुक्स भी आपको मिलेंगी। तो आप पूरे साल किसी भी एग्रीकल्चरल रिलेटेड एग्जाम के लिए इनसे पढ़ सकते हैं और अपना सिलेक्शन के लिए अच्छी तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं। How to enroll in these batches I will let you know. तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर जाइए, क्रोम खोलिए, क्रोम खोलकर आपको यहाँ टाइप करना है अड्डा 24/7, ठीक है, A double D A two four seven और ढूंढ लीजिए, ठीक है, एंटर कीजिए। एंटर ही नहीं मिल रहा है, चलिए, तो ये आपका जो है Agriculture Adda247 की वेबसाइट खुलेगी। इसमें ऑल कोर्सेज में जाना है, इसमें एग्रीकल्चर को सेलेक्ट करना है ऑल कोर्सेज में जाने के लिए, क्योंकि एग्रीकल्चर से रिलेटेड एग्जाम है। यहाँ पर आप देख रहे हैं Punjab ADO, इसको चूज करना है, ठीक है। ये देखिए, ये आपका बैचेस है, ये ऑलरेडी रनिंग बैच है जो 10 जनवरी से शुरू हुआ था। अगर इसमें एनरोल करेंगे तो आपको कुछ क्लासेस रिकॉर्डेड देखनी पड़ेंगी। फ्रेश बैच में एडमिशन लेंगे, सारी क्लासेस लाइव दिखेंगी, जो कि सेवेंथ ऑफ फरवरी से शुरू होने वाला है। Agriculture Maha Pack इसलिए दिख रहा है क्योंकि इसमें इंक्लूडेड है, यहाँ पे आईबी आपका Punjab ADO भी मिलेगा और और बहुत सारे जो भी आपके एग्जाम कैटर कर रहा है अड्डा 24/7, वो सारे एग्जाम्स के यहाँ पर लाइव क्लासेस मिलती हैं, ठीक है। तो एक एक करके मैं इनकी फीस आपको दिखाती हूँ। Agriculture Maha Pack पे अगर हम क्लिक करते हैं, इस तरीके से विंडो खुलेगी। अभी 12 प्लस 12 मंथ्स की वैलिडिटी है इसकी, यानी कि दो साल के लिए पूरी लाइव क्लासेस मिलेंगी। बाय now पर दबाना है, ये विंडो आएगी, यहाँ पर टाइप करना है Y four four eight, Y four four eight और साथ में ए।
जैसे ही Y448A आप लगाएंगे you will get 80% off on the fees, ठीक है। तो पूरे दो साल के लिए जो आपको Agriculture Maha Pack मिल रहा है, यानी कि Agriculture Adda247 का जो सब्सक्रिप्शन मिल रहा है वो मिल रहा है 6399 में, जिसमें अभी और अपकमिंग एग्रीकल्चर से रिलेटेड सभी बैचेस की live class, test series, e books सब कुछ इंक्लूडेड है, जस्ट इन 6399 फॉर 2 इयर्स, यानी कि एक साल की फीस आपकी इसमें तीन हज़ार डेढ़ सौ रुपये ही पड़ी है, दो सौ रुपये, ठीक है। वहीं आपका जो Punjab ADO का बैच है ये देखेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, है ना, क्लिक किया आपने, ये भी 12 प्लस 12 मंथ की वैलिडिटी पर है, है ना, और इसमें आप क्या पढ़ रहे हैं, कौन पढ़ा रहा है, सारी डिटेल्स यहाँ पर गिवन होती है, इसको अच्छे से आप देख सकते हैं और अपने लिए एक सही डिसीजन ले सकते हैं। ये विंडो आएगी, यहाँ पर टाइप करना है again the same code Y448, Y448A नहीं लगाएंगे तो डिस्काउंट नहीं मिलेगा, तो अच्छे से याद कर लेना Y448A। जैसे ही अप्लाई किया 80% का डिस्काउंट मिला, 2399 हमारी फीस हो गई है इस बैच की, जो कि रिपब्लिक डे के बाद अगेन 2759 हो जाएगी, ठीक है। So do enrol timely so that आपका ये लॉस ना हो, ठीक है। Thank you so much guys, meet you in the next session. ऐसे छोटे छोटे इन्फॉर्मेटिव सेशंस हम आप लोगों के लिए लाते रहेंगे और आपकी एग्जाम प्रिपरेशन को बूस्ट करते रहेंगे। आप लोगों के Punjab ADO की रेगुलर क्लासेस रोज़ यूट्यूब पर हो रही हैं, दोपहर के 1 बजे, उन्हें ज़रूर अटेंड कीजिए। Good bye and take care.